पाइथन सीरीज की लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको कराया था कैसे हम मेंबरशिप ऑपरेटर्स का यूज करते हैं और मेंबरशिप ऑपरेटर को यूज करते हैं, ठीक है, जिसके अंदर मैंने आपको इन ऑपरेटर और नॉट इन मेंबरशिप ऑपरेटर के बारे में बताया था, ठीक है। और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको यह बताऊंगा कैसे हम एक decimal number को, एक डेसिमल वैल्यू को कन्वर्ट करते हैं Binary में। देखिए, ये आपको आने वाले दो तीन लेक्चर्स के बाद आपको इसका यूज समझ में आएगा। अगर मैं आपको इसको अभी नहीं पढ़ाऊंगा तो आपको आगे जा करके बहुत डाउट रहेगा, ठीक है, कि कन्वर्जन कैसे हुआ, आंसर कैसे आया, बिट्स क्या होते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको डाउट्स क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने सोचा कि आपको पहले ही मैं एक चीज क्लैरिफाई कर दूं और करा के बता दूं कैसे हम decimal to binary convert करते हैं, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देखें, यहाँ पे मैंने PHP सीरीज को एडिट करके कुछ प्लेलिस्ट के अंदर चेंजेस किए हैं और बहुत सारे वीडियोस को ऐड किया है। फॉर्म के ट्यूटोरियल्स हैं डेटाबेस के साथ, Python, game development, JavaScript, search engine website, बहुत कुछ ऑलरेडी बनाया है जो आपके काम का प्रोजेक्ट्स हो सकता है। इस बार मैं आपको प्रैक्टिकली नहीं करके दिखा रहा हूं, प्रैक्टिकल के लिए आपको एक दो वीडियोस का वेट करना पड़ेगा। यहां पे हमें एक्चुअली थ्योरी को बहुत डीप में समझना है, ठीक है। अब Binary क्या होता है, देखिए कंप्यूटर जो है वो कौन सी लैंग्वेज समझता है, मशीन लैंग्वेज, Binary लैंग्वेज या उसकी खुद की लैंग्वेज। सबका मीनिंग एक ही है, कंप्यूटर को सिर्फ और सिर्फ मशीन लैंग्वेज समझ में आता है जो कि Binary है। अब Binary का क्या मतलब है, जीरो या वन, ठीक है। कंप्यूटर Hindi इंग्लिश ऐसा कुछ नहीं समझ सकता, वो काम जरूर करके देता है हमें इन लैंग्वेजेस में, प्रिंट करके देता है, लेकिन उसका जो बैक एंड है ना, जो सीपीयू होता है हमारा, कंट्रोल यूनिट, ये वो तीन चार पार्ट्स में हम उसको डिवाइड करते हैं, मेमोरी यूनिट, तो उसके अंदर ना वो सारा काम Binary में करता है। और Binary में करके वो समझ जाता है कि आपने उसको क्या बोला है और उसके बाद आंसर को कन्वर्ट करता है हमारी लैंग्वेज में, जो कि जनरली हाई लेवल लैंग्वेज होता है और इंग्लिश होता है, और हमें आंसर देता है। लेकिन बैक एंड पे वो Binary में काम कर रहा होता है। अब Binary में दो डिजिट्स आते हैं हमारे पास, या तो जीरो या वन, ठीक है। अब क्योंकि ये दो कैरेक्टर्स हैं तो इसलिए हम Binary को जनरली डिनोट करते हैं टू से, ठीक है। Binary को हम टू से डिनोट करते हैं, क्यों? क्योंकि जीरो या फिर वन, काउंट करेंगे तो वन और ये टू, दो कैरेक्टर्स हैं हमारे पास टोटल, तो Binary को हम टू से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब Binary में कन्वर्ट करना है, let us से मेरे पास नंबर है यहां पे 48, मैंने आपको यह कहा 48 का Binary निकाल करके दो कि 48 का Binary क्या है।
मुझे पता है ये 48 है, कंप्यूटर को नहीं पता ये 48 है। कंप्यूटर को 1 2 3 4 भी नहीं आता, वो 0 और 1 के अलावा कुछ जानता ही नहीं है, तो उसे समझाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जैसे कि मैंने आपको चेक कराया Binary में हमेशा दो वैल्यूज होती है। तो आपको देखिए इसको फॉर्म करने के, इसको आंसर निकालने के दो तीन तरीके हैं, मैं सिर्फ एक तरीका आपको बता रहा हूं। आपको क्या करना है, नंबर को सिर्फ और सिर्फ दो से डिवाइड करना है। तो यहां पे आपको सिर्फ और सिर्फ टू लिखना है। तो क्या होगा, टू टू जा फोर एंड टू फोर जा एट, ठीक है, ट्वेंटी फोर आएगा, प्योरली डिवाइड हो गया। अब यहां पे अगर मैं ऐसे लाइन यहां पे खींचूं तो बचा रिमाइंडर कितना बचा हमारे पास, जीरो। मैं एक बार और क्लैरिफाई कर देता हूं आपको। मैंने यहां पे लिखा 48 एंड 48 को मैं डिवाइड कर रहा हूं टू से, तो ऊपर हम लिखेंगे टू टू जा फोर, और चाहे तो आप इसको बाद में कॉमन उठा के क्या करें, या मैं डायरेक्ट कर रहा हूं टू फोर जा एट, ठीक है। तो 48 आ गया हमारे पास, रिमाइंडर बचा जीरो। ये जो जीरो बचा है ना, इसको आप साइड पे लिखते हैं, डजेंट मैटर यहां पे लिखते हो या इस वाले पे लिखते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये जो 24 बचा ना हमारे पास, इस 24 को एक्चुअली आप अंदर रखते हो कि कितने बार में डिवाइड हो गया, ठीक है। सिमिलरली आपको यही चीज फॉलो अप करते रहना है। तो अगेन टू से टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ट्वेल्व आ गया, बारह बारह चौबीस, ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेंटी फोर। रिमाइंडर कितना बचा हमारे पास, जीरो, क्योंकि प्योरली डिवाइड हो गया। अगेन इसको मैंने टू से किया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, रिमाइंडर कितना बचा, जीरो। अगेन इसको टू से करना है हमें, टू थ्री जा सिक्स, रिमाइंडर कितना बचा, जीरो, ठीक है। अगेन इसको टू से हमें करना है, टू वन जा टू, रिमाइंडर बच गया हमारे पास वन, क्योंकि टू वन जा टू हो गया। मैं करके दिखाता हूं आपको। यहां पे मैंने लिखा थ्री और थ्री को मैंने डिवाइड किया टू से, टू वन जा टू, माइनस करोगे इसको कितना रिमाइंडर आएगा, यहां पे टू आएगा, यहां पे वन रहेगा, टू वन जा टू, ठीक है। रिमाइंडर आ गया हमारे पास वन, तो इस वन को मैंने लिखा इस कोने पे, और जो अंदर है हमारे पास, जो ये ऊपर है, इसको हमने लिखा इधर। अब आपको क्या करना है, देखिए या तो आपका लास्ट में वन आएगा या जीरो आएगा, लेकिन 99% केस में आपका लास्ट में वन ही आता है, ठीक है। तो इसको आप क्या करोगे, अब ये जो चीज होता है ना, एक्चुअली हम इसको Binary नीचे से ऊपर की तरफ हम जाते हैं, तो 48 का Binary हमारे पास क्या बना, नीचे से ऊपर की तरफ एक ये वन और एक ये वन, तो ये आ गया वन वन, उसके बाद जीरो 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 जीरो, चार बार जीरो है तो एक दो तीन चार, तो 48 इक्वल्स टू जीरो वन वन जीरो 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 जीरो, ठीक है। तो 48 का Binary हमारे पास ये आएगा, ठीक।
अब इसमें कुछ चीजें हमें देखना पड़ता है। अगर हमें 8 बिट के अकॉर्डिंग काम करना है, जो कि पाइथन में हम 8 बिट यानी कि 8 बिट के अकॉर्डिंग ही डील करेंगे, तो ये 8 कैरेक्टर्स नहीं है। इसको अगर आप ध्यान से चेक करो, इट्स 1 2 3 4 5 एंड 6, ये तो 6 है। 8 बिट के अकॉर्डिंग हमें पाइथन में काम करना है। तो अगर मैं ये कहूं, आपने मैथ्स में पढ़ा होगा जनरली कि हम पॉइंट के बाद 0 लगा सकते हैं, कुछ ऐसा ये वो। अगर मेरे पास नंबर है 1 तो अगर मैं 0 1 लिखूं तो भी 1 रहेगा। अगर नंबर है 9 तो अगर हम उसको 0 9 लिखें तो भी एक ही बात है। अब अगर नंबर है 100, मैथ्स में नोट है, इसके आगे 0 लगाने का कोई सेंस तो बनता नहीं है, खैर रहेगा तो ये 100 ही, लेकिन लॉजिकली थोड़ा सा अजीब लगता है पढ़ने में। लेकिन उस चीज को एक्चुअली हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर हमें 8 बिट करना है, 8 बिट में कन्वर्ट करना है, लेकिन वो 8 बिट में नहीं बन पा रहा, तो इसके आगे जितने कम पड़ रहे हैं आप 0 लगा दे। 6 हमारे पास थे, 2 0 मैंने लगा दिया तो 8 हो गया, टोटल बन गया हमारे पास 8 बिट, ठीक है। तो 48 का Binary हमारे पास 8 बिट के अकॉर्डिंग ये रहेगा। I don't think आपको इसमें कोई डाउट होना चाहिए। अब एक और एग्जांपल यहां पे लेते हैं। मैं चाहता हूं आपको जितना हो सके मैं उतना डीप में क्लैरिफाई करूं। लेट अस से नंबर है यहां पे मेरे पास 16, 16 का Binary आपको निकालना है, तो 2 8 ज़ा 16 और रिमाइंडर बचा हमारे पास 0, 2 4 ज़ा 8, रिमाइंडर बचा हमारे पास 0, 2 2 ज़ा 4, रिमाइंडर बचा हमारे पास 0, 2 1 ज़ा 2, रिमाइंडर बचा हमारे पास 0। तो 16 का Binary क्या बना हमारे पास? ये बना, नीचे से ऊपर की तरफ हम जाते हैं तो ये आपके पास बना 1 0 0 0, 1 2 3 4। ये भी 8 बिट नहीं बना, तो आप क्या करोगे, इसको 8 बिट कंप्लीट करने के लिए अगर 8 बिट के अकॉर्डिंग डील करना है तो 4 0 इसके आगे लगा दोगे ताकि ये 8 बिट कंप्लीट हो जाए, ठीक है। उसी केस में करना जहां आपको 8 बिट के अकॉर्डिंग काम करना है, जबरदस्ती नहीं करना। अगर आपको सिर्फ इतना बोला हुआ है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स या किसी में कि Binary निकालो तो ठीक है, आंसर आपका सिर्फ इतना रहेगा। लेकिन अगर आपको बोला जाए कि 8 बिट के अकॉर्डिंग काम करना है फिर आपको पूरा करना पड़ेगा, ठीक है। अब कुछ केसेस को लेते हैं जहां पे आप अटक सकते हो। लेट अस से मैं आपको कहता हूं Binary निकालो, ये डेसिमल है, ठीक है, 16 हमारा डेसिमल है, उसका Binary निकालो। नंबर है आपका 2, तो क्या करोगे आप बोलोगे 2 1 जा 2, रिमाइंडर बचा 0, 1 0 आ गया, ठीक है। ये इतना कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है। नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे तो 1 0 आएगा हमारे पास 2 का Binary इक्वल्स टू। अब क्योंकि 8 बिट पूरा नहीं हो रहा है तो इसके आगे आप 6 0 लगा दोगे ताकि 8 बिट पूरे हो जाए, 2 2 4 एंड 2 6, यहां तक तो ठीक है। लेकिन अगर आपका नंबर ही 1 है कैसे डिवाइड करोगे इसको टू से? सीधी सी बात है, नंबर आपका वन है, कर लो डिवाइड, कैसे करोगे? पॉसिबल नहीं है, पॉइंट में नहीं लेके जाना है, याद रखो आप इसको। ये नहीं कि पॉइंट लगा दिया आप इसको बोलोगे अरे वन है और ये किया मैंने जीरो तो पॉइंट लगा देता हूं, पॉइंट के बाद एक जीरो लगा दूंगा फाइव आ जाएगा, ये नहीं कर सकते, ये गलत है। आपको टू से ही डिवाइड करना है विदाउट एनी पॉइंट्स। हम अभी पॉइंट वाले पे नहीं जा रहे हैं, विदाउट एनी पॉइंट्स, तो इस केस में ये पॉसिबल नहीं है। इस केस में आपका वन का Binary क्या आएगा, डायरेक्ट आपको आठ बार, क्योंकि हम एट बिट के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं, टोटल आपको एट वन यहां पे लिख देना है, ठीक है। अगर आपका नंबर है जीरो तो ये भी नॉट पॉसिबल, तो आपको आठ बार जीरो लिख देना है। तो वन का Binary एट बिट के अकॉर्डिंग एट बार वन, एट टाइम्स वन, एंड जीरो का Binary एट बिट के अकॉर्डिंग एट टाइम्स जीरो, ठीक है। ये आपको आगे बहुत हेल्प करने वाला है मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अंदर। फिलहाल के लिए मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर आपको समझ में आ चुका होगा। अगर आपको decimal to binary convert करना समझ में आ चुका है तो लाइक करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.